माउ में LLB का अंतिम पेपर विश्विध्याले से सेंटर पर नहीं पहुचा जिससे 113 चात्रों को परेशानी का सामना करना पड़ा परिक्षा नेरस्थ होने से परेशान चात्रों ने विरोध किया माउ शाहर के प्रतिष्टिट DCS के महा विध्याले में LLB का आखरी पेपर संपन होना था तपेश्वर धर्मेश्वर विधी कॉलेज गंगाउपूर जनपत माउ का परिक्षा केनर था जिसमें आज अंतिम पेपर में दो पेपर आपशनल थे जिनमें एक पेपर Right of Information था और दुसरा पेपर Law of Insurance था जिसमें Right of Information के लगभग 113 परिक्षार्ती सम्मिलित थे और परिक्षा कक्ष में उन सभी परिक्षार्थियों को Law of Insurance का पेपर 8 बच कर 10 मिनिट पर प्राप्थ हुआ जब परिक्षार्थियों द्वारा आपत्ती ली गई तो पता चला कि Right of Information का पेपर परिक्षा केंडर में नहीं आया है थोड़ी देर बाद यूनिवर्सिटी से दिशा निर्देश आया कि आज की परिक्षा को निरस्त कर दिया गया है जल्द ही परिक्षा की आगामी तारिक गोशित की जाएगी इस दोरान दूर दराज की इलाकों से परिक्षा देने आये चात्रों का गुसा फूट पड़ा और उन्होंने जम कर नारे बासे की आज एक बहुत बड़ी मिश्टेक हुई है चुकि पहले ही है जो हम लोग इस विश्विद्याले से संबद थे वीरबाहदु सी पुर्वांचल विश्विद्याले अब उसकी संबदता बदल गई है सम्राठ सुहल दो आजमगर्द युनिवरस्टी से हो गई है जिसकी वज़ा से आज एक बहुत बड़ी मिश्टेक हो गई है हम आपको देखाते हैं अपना परिश्वत देखाते हैं इस परिश्वत में आप देखेंगे कि जो लिखा हुआ हम लोगों के पांस पेपर ते सेकंड से मिश्टर के जिसमें आखरी पेपर आज था राइट आफ इंफार्मेशन जो आज था आज ये पेपर युनिवर्सिटी से आया ही नहीं इस कालेश पर इसकी जगा लॉफ इंशोरेंस का पेपर जो था आप्चनल सब्जेक्ट था को यह एक ले सकते थे इसमें लॉफ इंशोरेंस वाला आया था जिसकी वज़ा से काप पेश्वर कालेश जो विधी कालेश जिससे हम लोग एक्जाम दे रहें यहां से युनिवर्सिटी तक जो कम्मुनिकेशन था इसमें मिसंडेस्टेंडी हुई थी और यहां के परिशासन दोवारा बताया जा रहा है कि युनिवर्सिटी और इनके बीच में तैह हुआ था क कि पढ़ाई कराना है जबकि जो हम लोगों का इसमें आनलाइन हम लोगों निक्या सब्जेक्ट यह आर्टी आई था यहां पर और भी जतने लोग मौजूद हैं सभी लोग यहां के परिक्षार्थी हैं परिक्षा देने आएं से हम चाहेंगे कि इन सभी से हम आपको और उसके वज़ में अभी परिष्चा का डेट इकलियर नहीं हुआ है लेकिन हम लोगों का जो नुक्सान हुआ है हम लोग दूर दरास से आते हैं इसके लिए कौन जिम्हेंदार होगा इसके लिए इनॉर्सिटिट आप कहा से आते हैं दुबारी से आप दुबारी से आते अनिल कुमार शिंग नाम हम लोग यहां पर दूर्सिट आते हैं आइसमें हमने कल विए इनुर्सिट दिया था कि वही कि जो लॉफ इंफॉर्मेशन का जो है जो है पर है उसी सिरीज नहीं मिल रही है तो किस चीज़ का पिपर होगा थे इन लोगों नहीं लोगों नहीं प पर देखा है आज यहां आए हैं हम गाड़ी चला करें का आए हैं और यहां पर आने के बाद फिर जो हैं लोगों को जो इस तीन दीन बाद में किस चीज का प्यपर होगा लॉफ इनिफर्मेशन का होगा या इन्सोरेंस का होगा अब इसकी वएसे हम लोग परिशान है कि ज इसके लिए जिम्मदार भई यह तो इवर्शेटी है यह तो विद्याले है अच्छा यहां कालेश की समस्या कुछ है जी अग्दामिशन सेंटर यह सब दूरस्त है यह यह लोग नैंने यह किसी भी बात को साइट साइट निके बता नहीं रहे हैं यह भी नहीं बता रहे हैं सब्सक्राइब करके और बिजली की बिवस्था यहां विवाधित है पंक्य नहीं चलते हैं बीच बीच में बिजली वाधित हो जाने से कमरे में अंधहरा चाह जाता है जिसे हम लोगों को लिखने में दिक्कत आती हैं आज यह जो पूरे प्रदेश में परिच्छा चला है जिसके कारण हम शात्रों को दिगाल दिया गया इसलिए कि नया सिछा निती में जो लागू हुआ है वो निर्देश था कि यही फार्म फिलब करना है मगर यह विश्विद्याले और सवतेला ब्यवार हम चात्रों के साथ विश्विद्याले में किया है जिसकी वज़े से अभी तक ना चात्रों का रजेल्ट आया है पहला समेस्टर का दूसरा समेस्टर में उन्होंने अड्मिशन भी दाकिल कर लिया है और उसके वज़े से ह प्रदेश माने मुख मंतरी उत्तर प्रदेश सरकार माने मुख मंतरी जोगी जी कि इस बात को बहुत ही गंभीर से ले और नौजवानों का मामिला है अगर हातरों का नुक्सान होगा तो हम लोग इसी काले से सीधे माने मुख मंतरी जी से पद यातरा पुर्वांचल इस प्रेस करकर उनके पास पहुँचेंगे अखिर उन्होंने जब फारम फिलब किया प्रवेस पत्र जब आया उन्होंने एडमिशन सूल्क भी लिया और प्रवेस पत्र उन्होंने जारी किया विश्विद्याले सुवल्देव मारा जो विश्विद्याले है आजमगड में उन्होंने विश्विद्याले को हमारा रेजिश्टेशन फारम को फिलब किया हमें प्रवेश्पत जारी भी किया जारी करने के बाद हम सारे छात्र परिच्छा भी दिये अब वो कर रहे हैं कि आप का ये सब्जेक्ट जो है नहीं है इसी लिए मैं बताना चाहता हूं मेडिया के जरिये पूरे प्रदेश में कि जन्नाइक जंद्रशेखर विश्विद्याले ने एक बार छात्रों का बीड का परिच्छा फार्म कर लिया पचास-पचास लोगों ने पैसा भी फिलिप कर उनका रजिस्टेशन फारम सिकेंड समेस्टर में भर दिया गया है